तो आज हम स्टार्ट करेंगे Hyperbola, और Hyperbola के लिए फोकस डायरेक्ट्रिक्स प्रॉपर्टी क्या है। फोकस डायरेक्ट्रिक्स प्रॉपर्टी Hyperbola के लिए इसेंट्रिसिटी का वैल्यू अगर वन से बड़ा आता है तो उस कोनिक को हम कहेंगे Hyperbola. अब इसेंट्रिसिटी का वैल्यू वन से बड़ा क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पर एस पी ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस पी एम से बड़ा रहेगा, तो न्यूमरेटर बड़ा हो गया, यहाँ पर डिनोमिनेटर छोटा हो गया, तो सीधे सीधे इस रेशो की वैल्यू वन से बड़ी आएगी, ठीक है ना। एस पी बड़ा है, पी एम छोटा है, तो रेशो जो इसेंट्रिसिटी जो है वो ये वन से बड़ी आएगी। इसलिए यदि इसेंट्रिसिटी की वैल्यू वन से बड़ी आती है तो उस कोनिक को हम कहेंगे Hyperbola, ठीक है। ओके, एक फोकस ले लिए जिसको हमने यस नाम दे दिए। क्या नाम दे दिए? Yes, very good. उसके बाद हमने क्या किए, एक डायरेक्ट्रिक्स ले लिए जिसको हमने डी नाम दे दिए। अब ये यस में से डायरेक्ट्रिक्स डी पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किए जिसको हमने यस जेड नाम दे दिए, ठीक है। अब देखो दो पॉइंट और ले लिए हमने, ए और ए डैश। कहाँ पर ले लिए? यस जेड पर। कैसे ले लिए? तो ये ए और ए डैश जो है ये यस जेड को डिवाइड करेंगे इंटरनली और एक्सटर्नली। रेशो क्या रहेगा? रेशो रहेगा डिवीजन का ई एस टू वन। आ रहा है ना समझ में? Very good. अब नेक्स्ट क्या करो कि ए और ए डैश जो है कि नहीं, इसका मिड पॉइंट जो है इसको हम ओरिजिन कंसिडर करेंगे, तो इसको हमने नाम दे दिए ओ, और इस ओ में से एक्स एक्सिस ड्रॉ करेंगे along the line O S, ठीक है ना। तो एक्स एक्सिस हमने ड्रॉ कर लिए और इस एक्स एक्सिस को ओ में से जो लाइन परपेंडिकुलर रहेगी उसको हम कहेंगे वाई एक्सिस, ठीक है। यहाँ तक तो आ गए बेटा हम। अब इसके आगे हमको क्या करना है, देखो ये ए और ए डैश जो है इसका लेंथ हम कंसिडर कर लेंगे टू ए, ठीक है ना। अब जब हमने इसका लेंथ टू ए कंसिडर कर लिए तो ए के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए बोलो तो जरा, क्या हो जाएंगे? ए के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे ए कॉमा ज़ीरो। कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना। यहाँ पर हमने स्मॉल ए कॉमा ज़ीरो ले लिए जो कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर है, और नेगेटिव एक्स एक्सिस पर जो पॉइंट है ए डैश, इसको इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए? माइनस ए कॉमा ज़ीरो, ठीक है ना। ओके, यहाँ तक तो आ गए हम। अब क्या करेंगे, एक्स एक्सिस पर एस जेड इसके कोऑर्डिनेट्स ले लेते हैं बेटा। इसके कोऑर्डिनेट्स ले लिए हमने, देखो एस के कोऑर्डिनेट्स ले लिए एच कॉमा ज़ीरो और जेड के कोऑर्डिनेट्स ले लिए के कॉमा ज़ीरो। आ गया इतना? हाँ, अब देखो रे बेटा, ये ए जो पॉइंट है ना, दिख रहा है बराबर, ये ए जो पॉइंट है ना, ये एस जेड को डिवाइड कर रहा है, रेशो है ई एस टू वन। बता रहे हैं, पहले बता दिए तुमको कि एस जेड को ए डिवाइड करेगा ratio E S to one में। तो यहाँ पर हम सेक्शन फार्मूला अप्लाई कर दिए, तो सेक्शन फार्मूला अप्लाई करने के बाद में हमको मिल गया ए इक्वल्स टू, देखो ये एक्सप्रेशन मिल गया, ठीक है ना। अब इसको सिंप्लीफाई करो, डिनोमिनेटर इधर मल्टीप्लाई लेकर लेकर जाओ तो इक्वेशन मिल गया H plus E K equals to A plus A E. ये हो गया जब हमने पॉइंट कैपिटल ए ले लिए। अब ए डैश लेंगे हम, देखो ए डैश एस जेड को डिवाइड कर रहा है, कैसे डिवाइड कर रहा है बोले तो एक्सटर्नली। कैसे डिवाइड कर रहा है? एक्सटर्नली। अब उसका रेशो क्या है डिवीजन का? ई एस टू वन। तो फिर से एक बार इसको हम सेक्शन फार्मूला अप्लाई करेंगे, काय के लिए? एक्सटर्नल डिवीजन के लिए। और जब इसको एक्सटर्नल डिवीजन के लिए अप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा बोलो तो हमको मिलेगा माइनस ए इक्वल्स टू ये एक्सप्रेशन, ठीक है। अब इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो इसको नेक्स्ट एक्सप्रेशन को मिलेगा minus H plus E K equals to A minus A E. तो इसको हमने नंबर दे दिए दो, इसके पहले वाला जो इक्वेशन मिला था इसको हमने नंबर दे दिए थे वन, ठीक है ना। अब इन दो इक्वेशंस वन और टू का क्या करेंगे हम, एडिशन करेंगे। अब एडिशन करने के बाद में हमको यहाँ पर के का वैल्यू मिलेगा जो कि आ गया K equals to A upon E. और ये के का वैल्यू हम किसी भी इक्वेशन में वन या फिर टू में पुट करेंगे तो हमको एच का वैल्यू मिल गया H equals to A E. तो इस तरह से एस के कोऑर्डिनेट्स बन गए ए ई कॉमा ज़ीरो और जेड के कोऑर्डिनेट्स बन गए A upon E comma zero, ठीक है ना। तो जब जेड के कोऑर्डिनेट्स मिल गए तो डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन हो गया, क्या हो गया बोलो तो डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन हो गया x equals to A upon E means x minus A upon E equals to zero. आप कंसिडर करेंगे पॉइंट पी, ठीक है ना, और ए और ए डैश छोड़कर दूसरा कोई भी पॉइंट हमको ये पी लेना है। तो पी एम परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिए डायरेक्ट्रिक्स डी पर, और एस पी, एस पी का भी डिस्टेंस फार्मूले से डिस्टेंस हमने फाइंड कर लिए, एस पी इक्वल्स टू ये हमको एस पी मिल गया, पी एम परपेंडिकुलर डिस्टेंस वो हमको मिल गया, देखो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गया ये। अब फोकस डायरेक्ट्रिक प्रॉपर्टी से एस पी upon P M equals to E, तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये S P equals to E multiplied by P M, ठीक है ना। वैल्यू पुट करो, एस पी का जो फाइंड किए है, पी एम का वैल्यू जो फाइंड किए है वो पुट करो, तो ये एक्सप्रेशन हमको मिल गया। अब यहाँ से रूट हमको भगाना है, कहाँ कैसे भगाएंगे इसको, जब हम स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से रूट भाग गया, निकल गया, यहाँ से स्क्वायर कर दो इसको, तो ये एक्सप्रेशन मिल गया x square minus twice a e x plus a square e square plus y square equals to e square x square minus twice a e x plus a square. अब लाइक टर्म्स कलेक्ट करो तो एक्स स्क्वायर कॉमन निकालने के लिए, ठीक है ना, तो लाइक टर्म्स कलेक्ट कर लिए, one minus e square, x square common ले लिए, plus y square as it is, और ये कांस्टेंट जो भी है एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के टर्म्स हमने एक तरफ ले लिए और बाकी सारे टर्म दूसरी तरफ ट्रांसफर कर दिए, तो हमको देखो ये एक्सप्रेशन मिल गया। अब इस पूरे इक्वेशन को राइट हैंड साइड में जो टर्म है, देखो क्या टर्म है हमारे पास में, a square bracket one minus e square, इससे हम डिवाइड करेंगे, ठीक है ना। तो जब इसको हम डिवाइड करेंगे तो ये एक्सप्रेशन हमको मिल गया। अब देखो ध्यान से यहाँ पर
सेकंड फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर में से माइनस साइन हम कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर बन जाएगा minus a square bracket e square minus one. अब ये माइनस साइन न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई हो गया तो एक्सप्रेशन बन गया हमारे पास x square upon a square minus y square upon a square bracket e square minus one equals to one, ठीक है ना। तो अब ये जो डिनोमिनेटर में सेकंड, अ, फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर में टर्म है a square bracket e square minus one, इसको हम रिप्लेस करेंगे बी स्क्वायर से, तो पुट कर दिया हमने बी स्क्वायर, तो एक्सप्रेशन बन गया हमारा x square upon a square minus y square upon b square equals to one, which is the required equation of hyperbola.